आज अब दोस्तों मैं हूँ शहजाद आलम बर्नी आप देख रहे हैं दब बर्नी शोओ आज हम अपने शोओ में जो मुद्दा लेकर क्या है वो मुद्दा है बीजे पी का किरदार कटुआ को लेकर के कटुआ के दोशियों के समर्थन में बाकाइदा रैलिया निकाली थी आज हम उनको फोटेज भी दिखाएंगे और उन दोनों बीजे पी के मिनिस्टर के नाम भी बताएंगे कौन थे वो मिनिस्टर जिनोंने उन दोशियों के लिए बाकाइदा रैलिय निकाली थी और उन्होंने क्या क्या उस रेली में कहा था मजली से इत्यादल मुसलिमीन के अध्यक्ष असुद्दीन ओएसी ने कटवा मामले में जब इनसाफ मिला है उसके केस के रिजल्ट के बाद जो फैसल आया है उसके बाद बाकाइदा सवाल उठाए हैं के आखिर दोशियों के समर्थन में बीजेपी के नेता क्यों पहुंचे थे बीजेपी की बाकाइदा जो लॉयर्स विंग है उसके लोगों ने और जो वहाँ पर बीजेपी से जोड़े हुए लॉयर्स थे उन्होंने बाकाइदा तिरंगा हात में लेकर के यात्रा की थी रास्टरवाद का नारा दिया जा रहा था तिरंगा लेकर के चला जा रहा था दोशियों के समर्थन में और कहा जा रहा था कि मंदिर के अंदर ऐसा घिनोना अपराद नहीं हो सकता है बिल्कुल हमारा भी यही मानना है कि चाहे कोई भी धार्मी के स्थलों नहीं हो सकता है लेकिन यह हुआ सबको यही उम्मीद थी कि शायद मंदिर के अंदर ऐसा कुछ नहीं होगा इसलिए पीडिता के परिवार ने उस बच्ची को मंदिर में ढूंडने के बारे में कभी सोचा भी नहीं लेकिन बाद में पता चला कि उस मंदिर के अंदर ही उस बच्ची के साथ लगातार चार दिन तक बेहोश करके बलतकार किया गया जब दोशियों को अरेस्ट किया गया और कटुआ के नियायले लेकर के आया गया तो वहाँ पर बाकाइदा वकीलों ने और बीजेपी के नेताओं ने पिरदर्शन किया इस पिरदर्शन का हिस्सा बने थे BJP के मंतरी मिनिस्टर फॉर कॉवमर्स चंदर पिरकाश कंगा और एक और जो दूसरे मिनिस्टर थे वो थे मिनिस्टर फॉरेस्ट चौदरी लाल सिंग ये दोनों मिनिस्टर बाकाइदा उस पिरदरशन में शामिल हुए हम आपको एक बयान दिखाते हैं जो चौधरी लाल सिंग जो मिनिस्टर फॉर फॉरेस्ट थे उनकी तरफ से दिया गया था ये उसकी बाकाइदा कटिंग है जो बयान हमें न्यूज में मिला बाकाइदा उसकी हमने स्क्रीन शॉर्ट का इस्तमाल किया गया है चौधरी लाल सिंग कहते हैं बाकाइदा हम आपको ये स्क्रीन शॉर्ट दिखा रहे हैं चौदरी लाल सिंग कहते हैं, if you have launched an agitation, do it with full force, or sit at home. What is this section 144? This one girl has died, and there is so much of investigation. There have been many deaths of women here. ये चौदरी लाल सिंग जो BJP के Minister for Forest ते, उनका बाकाइदा बयान था कि एक लड़की मर गई है, उसके लिए इतनी सारी जांचें, क्यूं हो रही हैं, और अगर आपने कोई पिरदर्शन शुरू किया है, तो उसको पूरी थाकत से करो, नहीं तो घर पर बैठ जाओ, और ये धारा 144 क्या होती है, क्या है इसका मतलब? बहले ये मंत्री के बयान थे, बाकाइदा जो बयान दिये गए, इसी को लेकर करके अब सवाल उठ रहे हैं, कि जो लोग दोशियों के समर्थन में उतुरह थे, क्या उन पर कारवाई नहीं होनी चाहिए उन पर भी कारवाई होनी चाहिए FIR दर्ज होनी चाहिए और उन लोगों पर कारवाई होनी चाहिए जो इन जैसे लोगों के समर्थन में उत्रे थे जिनोंने एक मासूम को अपनी हवस का शिकार बना लिया था आप लोगों को क्या लगता है कि क्या वाकिए में इन पर F.I.R. धर्ज नहीं होनी चाहिए क्या इन पर कोई कारवाई नहीं होनी चाहिए यदि आपको ऐसा लगता है तो आप लोग अपनी पिरती के रिए हमें जरूर बताईए वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स है करेंगे नहीं होनी चाहिए